Hello my dear friends, welcome to Lucky Education. और आज स्टार्ट करेंगे हम चैप्टर नंबर टू क्लास ट्वेल्थ की Geography. ध्यान रखना, क्लास ट्वेल्थ की geography India people and economy जो वाली बुक दे रखी है, इस वाली बुक का चैप्टर नंबर टू मैं आज स्टार्ट करा रहा हूँ। चैप्टर नंबर वन ऑलरेडी मैं करा चुका हूँ, उसको आप देख सकते हो, ठीक है। और साथ ही साथ में जो दूसरी बुक है हमारी ह्यूमन Geography वाली, उसके भी मैंने दो चैप्टर करा दिए, chapter two and chapter three, तो उनको भी आप चेक कर सकते हो। कुछ चीज़ें आपस में इंटरलिंक है, तो मैं चाहता हूँ कि आप सारे जो चैप्टर हो चुके हैं उनको देखें। Playlist मैंने बना रखी है, Playlist में आप जाके चेक कर सकते हो। तो शुरुआत करेंगे Migration. हालांकि Migration के बारे में सारी चीज़ें आपको ह्यूमन Geography वाली बुक में बता चुका हूँ, ठीक है, तो वहाँ पर भी आप देख सकते हो। नहीं भी देखा है तो कोई बड़ी बात नहीं है, यहाँ पर भी सारी चीज़ें हम समझेंगे। चैप्टर का नाम देखते हैं पहले, migration types, causes and consequences. Migration क्या है सबसे पहले ये समझेंगे, Migration का मतलब क्या है। फिर दूसरा हम देखेंगे बेटा Types, कितने टाइप्स का Migration होता है, तो Types पर एक अलग से वीडियो बनाऊंगा मैं, ठीक है। और फिर हम देखेंगे कॉजेस, क्या क्या कारण होते हैं Migration के। जैसे हमने ह्यूमन Geography में देखा था पुश फैक्टर्स, पुल फैक्टर्स, ये दो पुश और पुल फैक्टर्स होते हैं जिसकी वजह से लोग एक जगह से दूसरी जगह मूव करते हैं। फिर तीसरा पॉइंट हम देखेंगे बेटा कॉन्सिक्वेंसेस, Migration के क्या क्या कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं, क्या परिणाम होते हैं, अगर Migration हो रहा है तो उसका क्या प्रभाव पड़ेगा, ठीक है। तो डेफिनेटली इन चीज़ों को अभी हम डिस्कस नहीं करेंगे, इनको हम जैसे वीडियो आएगा उसी समय पर हम डिस्कस करेंगे। अलग अलग वीडियो बनाने वाला हूँ, कॉन्सिक्वेंस का एक अलग वीडियो आएगा, कॉजेज का एक अलग आएगा, Types का अलग आएगा। और आज सिर्फ मैं बताऊंगा Migration क्या है, इंट्रोडक्शन जो बुक में दे रखा है उसके बारे में। इसके बाद एक वीडियो आएगा इंडियन डायस्पोरा। इंडियन डायस्पोरा मतलब हमारे जो लोग, भारतीय लोग भारत छोड़ के विदेशों में रह रहे हैं, जॉब के लिए रह रहे हैं या कैसे भी रह रहे हैं सही, तो उसको हम इंडियन डायस्पोरा बोलते हैं। तो डायस्पोरा पर भी एक सेपरेट वीडियो मैं बनाऊंगा। Then we will start types, causes and consequences. तो मुश्किल से चार पांच लेक्चर आएंगे, ठीक है, छोटे छोटे वीडियोज रहेंगे, तो उसमें अपना चैप्टर हो जाएगा। Okay, let's begin. What is migration. Migration का मतलब क्या है? देखो Migration की सिंपल सी डेफिनेशन क्या है, the movement of people, the movement of people from one place to another. मतलब जब लोग एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं तो इसी चीज़ को हम क्या बोलते हैं, Migration. अब वो किस कारण जा रहे हैं, that is different thing, ठीक है। चाहे वो एजुकेशन के लिए जाएं। देखो लोग एक जगह से दूसरी जगह जाने के कॉजेज क्या क्या हो सकते हैं, एक सिंपल सिंपल सा एक देखें, why people migrate from one place to another place. इसमें सबसे बड़ा जो कारण है, सबसे बड़ा जो कारण है that is, लोग एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, सबसे बड़ा जो कारण है that is job. किसके लिए जाते हैं? जॉब, या इसको हम बोल सकते हैं एम्प्लॉयमेंट। लोग बाग जनरली जॉब के लिए जाते हैं, लोग बाग एजुकेशन के लिए भी जा सकते हैं एक जगह से दूसरी जगह, लोग बाग बेटर हेल्थ फैसिलिटीज़ अगर कहीं पर हैं, हेल्थ फैसिलिटीज़ के लिए भी जा सकते हैं, इलाज उलाज कराने के लिए भी जाते हैं लोग बाग एक जगह से दूसरी जगह, ठीक है। और लोग बाग हाँ घूमने के लिए एज ए टूरिस्ट घूमने भी चले आते हैं, महीने महीने भर तक लोग घूम के आते हैं, इस वजह से भी जाते हैं लोग बाग। और आ, कोई मतलब कॉन्फ्लिक्ट हो जाए किसी जगह पर, बेटर फैसिलिटीज़ कह दो हम क्या कह सकते हैं, अगर किसी दूसरी जगह पर जा रहे हैं किस लिए, बेटर फैसिलिटीज़ के लिए चले जाते हैं, ठीक है। अगर किसी जगह पर पॉलिटिकल अनरेस्ट हो जाए, पॉलिटिकल अनरेस्ट मतलब ऐसी कंडीशन हो जाए वहाँ पर सरकार सही से काम नहीं कर पा रही है, कोई वॉर आ जाए, क्या हो जाए आप उस कंट्री में वॉर हो जाए, सिविल वॉर हो जाए, इन कंडीशन में भी लोग भाई एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं। कोई नेचुरल डिजास्टर आए, क्या आए, नेचुरल डिजास्टर आ जाए, इस वजह से भी लोग माइग्रेट करते हैं। बहुत सारे कारण हैं क्यों लोग मतलब एक जगह से दूसरी जगह माइग्रेट करते हैं, ठीक है। अब Migration का मतलब क्या है, जैसे एग्जांपल दे रहा हूँ, ये भाई साहब है हमारे रामू, रामू रह रहे हैं जयपुर में। रामू कहाँ रह रहे हैं, जयपुर में। इनका दोस्त है सोनू, सोनू रहता है भाई साहब कहाँ पर, मुंबई में रहता है सपोज। तो सोनू ने रामू को फ़ोन किया कि मुंबई में भाई साहब आपके लिए जॉब है, अगर आप आना चाहो तो आ सकते हो, ठीक है। और रामू को जॉब की ज़रूरत है, तो रामू ने क्या किया, जयपुर छोड़ के भाई साहब जॉब करने के लिए कहाँ चले गए, मुंबई चले गए। तो क्या होगी definition, the migration is the movement of people from one place to another place. तो रामू एक जगह, कौन सी जगह छोड़ के, जयपुर छोड़ के कहाँ पर चले गए, मुंबई चले गए। और मुंबई में जाके ये भाई साहब क्या कर रहे हैं, जॉब कर रहे हैं। तो जगह चेंज हो गई। अच्छा, अब इसमें दो वर्ड आते हैं, एक है प्लेस ऑफ ओरिजिन, एक तो क्या है प्लेस ऑफ ओरिजिन और एक है place of destination. Place of origin और प्लेस ऑफ डेस्टिनेशन का मतलब क्या है, देखो रामू कहाँ से गया है, कहाँ पैदा हुआ है, पैदा हुआ है जयपुर में। तो जहाँ से लोग छोड़ के जा रहे हैं, ओरिजिनल जो जगह है उसको छोड़ के जो जा रहे हैं ना, वो ओरिजिनल जगह क्या कहलाएगी, प्लेस ऑफ ओरिजिन। और जिस जगह पर जा रहे हैं, जैसे रामू कहाँ जा रहा है, मुंबई जा रहा है, हो सकता है वो कनाडा भी चले जाए, हो सकता है वो यूएसए भी चले जाए, ऑस्ट्रेलिया भी चले जाए, तो जिस जगह पे जा रहे हैं that is called place of destination. तो आपको इसकी वजह से क्या देखने को मिलेगा, प्लेस ऑफ ओरिजिन में तो पॉपुलेशन कम हो जाएगी और प्लेस ऑफ डेस्टिनेशन जो है पॉपुलेशन वहाँ पे बढ़ जाएगी, ठीक है। ये सिंपल सी बात है। Okay, so this is all about migration, कि Migration का मतलब क्या है कि लोगों का एक जगह से दूसरी जगह जाना, दैट इज कॉल्ड Migration. क्या कहलाता है, Migration. Types वाइज अभी नहीं देखेंगे। तो when people move from one place to another place, the place they move from is called place of origin. तो जिस जगह से वो छोड़ के जा रहे हैं वो जगह क्या कहलाती है, प्लेस ऑफ ओरिजिन कहलाती है। And the place they move to, और जिस जगह पर वो जा रहे हैं वो जगह क्या कहलाती है, प्लेस ऑफ डेस्टिनेशन। तो Migration की वजह से जो पॉपुलेशन है वो क्या होता है, उसका रीडिस्ट्रीब्यूशन हो जाता है। रीडिस्ट्रीब्यूशन मतलब पहले मान लो बहुत सारे लोग जयपुर में रहते हैं, अब कहाँ पे चले गए, मुंबई में भी रहने लगे, हो सकता है मुंबई से कहीं दूसरी जगह रहने लग जाए। तो पॉपुलेशन रीडिस्ट्रीब्यूट हो जाती है किसकी वजह से, Migration की वजह से। अब पहले के टाइम में और अभी इंडिया में अगर देखें, इंडिया में कहाँ कहाँ से लोग आते हैं, किस किस कंट्री से लोग आते हैं, तो इंडिया में बहुत सारे लोग आए थे, कहाँ से, सेंट्रल एशिया से, वेस्ट एशिया से, साउथ ईस्ट एशिया से, यहाँ से बहुत सारे लोग यहाँ पर आए। कहाँ पर आए, इंडिया में आए हैं। अब आपको कमेंट करके बताना है, मैं क्वेश्चन दे रहा हूँ, सेंट्रल एशिया में कौन कौन से कंट्रीज आते हैं, तीन कंट्रीज के नाम कमेंट करके बताने हैं। वेस्ट एशिया में कौन कौन से कंट्रीज आते हैं, उन तीन कंट्रीज के कमेंट करके नाम बताना है। साउथ ईस्ट एशिया में कौन कौन से कंट्रीज आते हैं, उनके तीन चार कंट्रीज के नाम कमेंट करके बताने हैं। आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं, अपना जो इंडिया है बेटा, इंडिया आता है साउथ एशिया में। इंडिया कहाँ पर आता है? साउथ एशिया में आता है। और जितने भी हमारे पड़ोसी देश हैं वो भी किसका पार्ट है? साउथ एशिया का। तो यहाँ यहाँ से Central Asia, West Asia, South East Asia से लोग यहाँ पर इंडिया में आ-, आते थे और आ भी रहे हैं, ठीक है, अभी भी आते हैं। अब चाहे वो ट्रेड करने के लिए आते हों या बिजनेस ट्रेड कुछ भी करने के लिए आते हों, या हो सकता है मतलब, अ, मेडिकल फैसिलिटीज़ के लिए आते हों या एजुकेशन के लिए आते हों, दैट इज़ पर, पर वो जो पर्पज़ है डिफरेंट। हमारे यहाँ से कहाँ कहाँ जा रहे हैं Migration फ्रॉम इंडिया देखने को मिलेगा। एक तो मिडिल ईस्ट में जाते हैं लोग बाग, वेस्टर्न यूरोप में जाते हैं, अमेरिका में जाते हैं, ऑस्ट्रेलिया में जाते हैं, साउथ ईस्ट एशिया में जाते हैं। पर्पज़ यहाँ पर बेटर जॉब अपॉर्चुनिटीज है, तो लोग बाग यहाँ से जॉब करने के लिए जाते हैं, ठीक है। तो ये इंडिया में आ रहे हैं और ये इंडिया से जा रहे हैं, तो ये बुक में सारी चीज़ें दे रखी हैं, ठीक है। अच्छा, तो आज हमारा बस इतना ही है कि Migration क्या है। तो सिंपल सा मतलब है Migration का, लोगों का एक जगह से दूसरी जगह जाना, दैट इज Migration. अब, अब एक चीज़ आपने पढ़ी होगी, जब लोग रूरल एरिया से अर्बन एरिया में जाते हैं तो इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं? अर्बनाइजेशन। क्या बोलते हैं? अर्बनाइजेशन। तो अर्बनाइजेशन भी एक प्रकार से Migration का ही टाइप है। किसका टाइप है? Migration का। लोग बाग जो है गांव से शहरों में जा रहे हैं क्योंकि शहरों में बेटर फैसिलिटीज है, तो ये अर्बनाइजेशन जो हो रहा है यहाँ पर भी लोग मूव कर रहे हैं, एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हैं, तो this is also type of migration. अब Migration ध्यान रखना, Migration एक देश के अंदर भी हो सकता है, विद इन द कंट्री, एक स्टेट से दूसरी जगह हो सकता है, एक सिटी से दूसरी सिटी में हो सकता है, गांव से गांव में Migration हो सकता है, गांव से शहरों में भी हो सकता है, शहरों से गांव में भी Migration हो सकता है। आपने देखा होगा कोरोना टाइम पर आ, लोग बाग शहर छोड़ छोड़ के अपने गांव की तरफ आ रहे थे, तो Migration कहीं से कहीं भी हो सकता है, एक देश से दूसरे देश में, दो स्टेट के बीच में, दो सिटीज़ के बीच में, दो गाँव के बीच में, दो शहरों के बीच में, गाँव और शहरों के बीच में, शहर और गाँव के बीच में Migration हो सकता है, ठीक है। Migration अगर देश के भीतर हो रहा है तो इसको हम बोलते हैं इंटरनल Migration। Migration देश के बाहर हो रहा है तो इसको हम बोलते हैं एक्सटर्नल Migration, जिसमें हम दो चीज़ पढ़ेंगे, एमिग्रेशन और इमिग्रेशन, वो चीज़ हम पढ़ेंगे, ठीक है ना, वो हम आगे पढ़ेंगे। साथ के साथ में Migration जो है परमानेंट भी हो सकता है, Migration टेम्परेरी भी हो सकता है, Migration सीजनल भी होता है। तो Migration के बहुत सारे Types हैं, ठीक है। तो बस आज इतना ही, बाकी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट Video में। तब तक खुश रहो, मुस्कुराते रहो। जय हिंद, जय भारत।